हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के स्टूडियो में हम लोग View Binding के बारे में बात करेंगे और अपने कुछ लेआउट्स डिज़ाइन करेंगे और कोशिश करेंगे कि एक एपीआई रिक्वेस्ट भी करें। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था इस तरीके से हमने अपना व्यू एक्सेस किया था, मतलब find view by ID call किया था और उसकी मदद से हमने अपना ये व्यू एक्सेस किया था। तो अगर मैं इसकी layout फाइल पर जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा एक टेक्स्ट व्यू है। इसको एक्सेस करने के लिए हमने यहाँ पे find view by ID call किया था। बट अब सपोज इस व्यू के अंदर हमारे पास मल्टीपल व्यूज़ हैं, उनको एक्सेस करने के लिए हमें यहाँ पे find view by ID call करना पड़ेगा। तो फाइंड व्यू बाय आईडी वाला कोड ना लिखना पड़े तो उसके लिए हमारे पास दो ऑल्टरनेटिव हैं, एक हमारे पास View Binding है और एक हमारे पास डेटा बाइंडिंग। तो इस प्रोजेक्ट में हम लोग View Binding का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे अपनी बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल में मैंने ये View Binding को इनेबल किया है। तो इस तरीके से हम लोग अपनी View Binding को इनेबल करते हैं। अब इससे होगा क्या, जितने भी हमारे लेआउट्स होंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक बाइंडिंग क्लास जनरेट कर दी जाएगी, जिसके थ्रू हम लोग इन व्यूज़ को एक्सेस करेंगे। तो इसको एक पिक्चर की फॉर्म में समझते हैं। तो इस तरीके से हम लोग एक layout फाइल डिज़ाइन करते हैं। अब जब भी मुझे इस टेक्स्ट व्यू को एक्सेस करना होगा तो मैं कुछ इस तरीके से कोड लिख रहा हूँ, फाइंड व्यू बाय आईडी और अपना टेक्स्ट व्यू पास करूँगा यहाँ पे, क्योंकि मुझे मालूम है कि ये हमारा टेक्स्ट व्यू है। तो यहाँ पे मैंने टेक्स्ट व्यू पास किया है और उसकी आईडी पास करी है। अब सपोज इसके अंदर हमारे पास और भी व्यूज़ होते तो इसी तरीके से हम लोग इसको एक्सेस करते। बट अब इसके लिए हमारे पास ऑल्टरनेटिव है, हमें व्यूज़ के लिए find view by ID call नहीं करना पड़ेगा। मतलब जब भी मुझे इस व्यू का एक्सेस चाहिए होगा तो मुझे find view by ID call नहीं करना पड़ेगा। तो View Binding क्या करेगा, हमारी इस layout फाइल के लिए एक बाइंडिंग क्लास जनरेट कर देगा। तो इस तरीके से हमारे पास एक क्लास जनरेट हो जाएगी फ्रैगमेंट रजिस्टर बाइंडिंग के नाम से। अब ये नाम कहाँ से डिराइव हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं layout फाइल का नाम था फ्रैगमेंट अंडरस्कोर रजिस्टर, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे लिए एक क्लास जनरेट हो गई है फ्रैगमेंट रजिस्टर बाइंडिंग के नाम से। अब हम इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, तो इस तरीके से मैं इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा और अपने व्यूज़ को एक्सेस करने के लिए इस तरीके से हमारे पास प्रॉपर्टीज़ होंगी। तो जितने भी व्यूज़ होंगे जिस पे हमारे पास आईडी होगी तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास यहाँ पे एक प्रॉपर्टी क्रिएट हो जाएगी इस बाइंडिंग क्लास के अंदर। तो सपोज़ यहाँ पे टेन व्यूज़ होंगे हमारे जिन सब पे आईडी होगी, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारी टेन प्रॉपर्टीज़ होंगी इस बाइंडिंग क्लास के अंदर और उसी के थ्रू हम लोग इस व्यूज़ को एक्सेस करेंगे। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, आपकी layout फाइल के लिए एक क्लास जनरेट हो चुकी है बाइंडिंग क्लास। उस बाइंडिंग क्लास की मदद से आप इन व्यूज़ को एक्सेस करेंगे। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। बट अब सवाल आता है कि इसका बेनिफिट क्या हुआ। तो पहला बेनिफिट तो ये है कि हमें find view by ID call नहीं करना पड़ेगा। मतलब जितने भी हमारे व्यूज़ होंगे उसके लिए हमें find view by ID call नहीं करना पड़ेगा। तो ये वाला जो boilerplate कोड है हमारा ये रिमूव हो जाएगा। अब दूसरा बेनिफिट ये है कि टाइप सेफ्टी होगी। टाइप सेफ्टी से मतलब ये है कि हमने find view by ID call किया था तो हमने उसे बताया था कि हमारा टेक्स्ट व्यू है। अगर वहाँ पे मैं बटन कर देता हूँ तो वो मुझे एरर दे देगा, क्योंकि वो बटन नहीं है, वो टेक्स्ट व्यू है। तो यहाँ पे हमारे पास टाइप सेफ्टी होती है, जो भी हमने व्यू डिफाइन किया है उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारी प्रॉपर्टी डिफाइन होती है और उसका जो टाइप होता है वो उसके layout के बेसिस पे डिसाइड होता है। तो इस केस में ये जो हमारी टेक्स्ट रीडायरेक्ट वाली प्रॉपर्टी है उसका टाइप जो होगा हमारा टेक्स्ट व्यू होगा। तो ये हमें एक्सप्लिसिटली डिफाइन नहीं करना है, ये layout के बेसिस पे ही हमारा डिसाइड होगा।
मतलब व्यू का जो टाइप है वही इसका टाइप होगा। तो ये जो टेक्स्ट रीडायरेक्ट है उसका जो टाइप होगा हमारा वो टेक्स्ट व्यू होगा, मतलब एग्जैक्ट टाइप होगा, ऐसा नहीं है कि कुछ और टाइप लिखा हो। तो यहाँ पे टाइप सेफ्टी होती है। और यहाँ पे जो नल रेफरेंस की पॉसिबिलिटी है वो एकदम ज़ीरो है, क्योंकि आपके सिर्फ वही व्यूज़ होंगे इस ऑब्जेक्ट के अंदर जो आपने अपनी लेआउट फाइल के अंदर डिफाइन किए हैं। But find view by ID के केस में क्या होता है, अगर आप कोई ऐसी आईडी पास कर देंगे जो आपके लेआउट फाइल के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती है तो आपको रन टाइम पे नल रेफरेंस देगा। बट इस केस में हमारे पास नल रेफरेंस का कोई स्कोप नहीं है, क्योंकि सिर्फ वही ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे हमें यहाँ पे जो यहाँ पे डिफाइंड है। मतलब लेआउट फाइल के अंदर जो व्यूज़ होंगे वही हमारे इस ऑब्जेक्ट के अंदर मिलेंगे, तो नल रेफरेंस का जो स्कोप है वो एकदम ज़ीरो है। तो आई होप आपको ये बेनिफिट समझ में आए होंगे। तो इसको इंप्लीमेंट करके देखते हैं। तो सिंपली हम लोग अपनी बाइंडिंग क्लास के लिए एक वेरिएबल डिफाइन करेंगे जो कि हमारा वैर टाइप का होगा, और इसका हम लोग नाम देंगे अंडरस्कोर बाइंडिंग। और इसका जो टाइप होगा हमारा वो होगा हमारा फ्रेगमेंट रजिस्टर बाइंडिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे लिए एक क्लास जनरेट हो चुकी है बाइंडिंग टाइप की, जो कि हमारी इस लेआउट से डिराइव हुई है। तो हमारे लेआउट का नाम था फ्रेगमेंट अंडरस्कोर रजिस्टर। तो उसके लिए हमारे पास एक क्लास जनरेट हो चुकी है फ्रेगमेंट रजिस्टर बाइंडिंग। तो इसी का हम लोग यूज़ करेंगे और ये हमारी नलेबल टाइप की होगी। तो इस तरीके से मैं इसको इनिशियलाइज़ करूँगा। तो ये हमारा बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट है और इस तरीके से हम लोग इसको इनिशियलाइज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ underscore binding equal to fragment register binding. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास डिफरेंट मेथड्स हैं। तो यहाँ पे मैं इन्फ्लेट वाला मेथड यूज़ करूँगा और इसके अंदर हमें ये पैरामीटर्स पास करने हैं। तो यहाँ पे मैं अपना इन्फ्लेटर का ऑब्जेक्ट पास कर दूँगा और यहाँ पे हम लोग अपना कंटेनर और ये फॉल्स पास कर देंगे। तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, इसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट जो है वो इनिशियलाइज हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ अंडरस्कोर बाइंडिंग और यहाँ पे मैं डॉट लगाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास एक प्रॉपर्टी है टेक्स्ट रीडायरेक्ट के नाम से, जो कि हमारा टेक्स्ट व्यू है। क्योंकि हमने एक आईडी डिफाइन करी थी टेक्स्ट रीडायरेक्ट के नाम से और उसको हमने टेक्स्ट व्यू डिक्लेयर किया था, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आ रही है इस तरीके से। तो इसी के थ्रू हम लोग अपने व्यूज़ को एक्सेस करेंगे। तो आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे एरर दे रहा है, क्योंकि ये जो हमारा बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट है ये हमारा नलेबल टाइप का है। तो जब भी मैं इस बाइंडिंग ऑब्जेक्ट को यूज़ करूँगा अपनी प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करने के लिए, तो मुझे इसको नल सेफ बनाना पड़ेगा। तो अगर मैं इस पर होवर करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे कह रहा है कि यहाँ पे आपको नॉन नल असर्टेड ऑपरेटर का यूज़ करना है। तो इसके लिए हम लोग एक पैटर्न का यूज़ करते हैं जिससे हमें ये बार बार नल सेफ्टी का कोड ना लिखना पड़े। तो यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल डिफाइन करूँगा प्राइवेट वैल, और यहाँ पे इसको नाम देंगे बाइंडिंग, और इस पर हम लोग एक गेटर प्रॉपर्टी डिफाइन करते हैं इस तरीके से, और यहाँ पे मैं इसको बाइंडिंग से इनिशियलाइज कर दूंगा और इसको हम लोग यहीं पे ही नल सेफ बना देंगे। तो इस तरीके से हम लोग एक बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करेंगे, जो कि हमारा पॉइंट तो इसी को कर रहा होगा, मतलब नल वाले को ही पॉइंट कर रहा होगा, बट यहाँ पे हमने क्या किया है, इसको नल सेफ बना दिया है। तो जितनी भी जगह होंगी वहाँ पे हम लोग ये बाइंडिंग वाला ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे, जिससे हमें बार बार उसको नल सेफ ना करना पड़े। तो यहाँ पे मैं इसको चेंज करके इस तरीके से इसको एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी एरर जो है वो चली गई है। अब जितने भी हमारे व्यूज़ होंगे वो हम इस बाइंडिंग ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस करेंगे। तो ये हम लोग पैटर्न फॉलो करते हैं। अब कहीं पे भी मुझे नल सेफ का चेक नहीं लगाना होगा, तो जहाँ पे भी मुझे अपने व्यूज़ को एक्सेस करना होगा मैं इस बाइंडिंग ऑब्जेक्ट का यूज़ करूँगा। तो आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। तो इस कोड को क्लीन अप कर देते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे हमें अपने व्यू को एक्सेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग बाइंडिंग का यूज़ कर रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पे हमें फाइंड व्यू बाय आईडी भी कॉल नहीं करना होगा। तो ये वाली दोनों लाइन को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ।
और अपने टेक्स्ट रीडायरेक्ट को पकड़ने के लिए यहाँ पे हम लोग इस बाइंडिंग का यूज़ करेंगे। तो इसको यहाँ से कट कर लेते हैं और टेक्स्ट रीडायरेक्ट की जगह इस बाइंडिंग का यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग इस पर ऑन क्लिक लिसनर लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कोड जो है वो क्लीन हो चुका है, जितना भी हमारा boilerplate कोड था वो रिमूव हो चुका है। मतलब हमें बार बार फाइंड व्यू बाय आईडी नहीं लिखना है, डायरेक्टली हम लोग इस बाइंडिंग ऑब्जेक्ट के थ्रू अपने व्यूज़ को एक्सेस करेंगे। अब एंड में हमें यहाँ पे अपना व्यू रिटर्न करना होता है। तो यहाँ पे मैं अपने बाइंडिंग ऑब्जेक्ट का यूज़ करूँगा। तो इस बाइंडिंग के अंदर हमारे पास एक प्रॉपर्टी है रूट, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। तो अगर इस रूट पे मैं कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे फ्रेम लेआउट पे पॉइंट कर रहा है, जो कि हमारे इस लेआउट का रूट है। मतलब ये हमारे लेआउट का रूट एलिमेंट है, उसी को हम लोग यहाँ से रिटर्न कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमारा ये कोड काम करेगा। अब इसमें हमें एक और चेंज करना होता है जो कि हम लोग परफॉर्मेंस के लिए करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक मेथड होता है ऑन डिस्ट्रॉय व्यू, तो उसका हम लोग यूज़ करते हैं और इसके अंदर हम लोग अपने बाइंडिंग ऑब्जेक्ट को नल कर देते हैं। तो इस तरीके से हम लोग इसको नल सेट कर देंगे। तो अब देखते हैं इसके पीछे रीज़न क्या है कि हमें ऑन डिस्ट्रॉय व्यू को ओवरराइट क्यों करना पड़ रहा है और उसको यहाँ पे बाइंडिंग को नल क्यों सेट करना पड़ रहा है। तो एक बार फ्रेगमेंट की लाइफ साइकिल देखते हैं। तो ये हमारे फ्रेगमेंट की लाइफ साइकिल है। तो जो हमारे फ्रेगमेंट का व्यू होता है वो इस स्टेप पे इनिशियलाइज होता है। मतलब जो हमारा View Binding वाला कोड है वो इसी स्टेप पे इनिशियलाइज होगा जब हमारा व्यू क्रिएट हो जाएगा। तो जैसे ही हमारा व्यू क्रिएट होगा तो हमारा बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट बनेगा। अब इस लाइफ साइकिल के अंदर हमारे पास एक ऑन डिस्ट्रॉय व्यू वाला मेथड भी है जहाँ पे हमारा व्यू जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो आइडली हमारा जो बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट है, मतलब जो हमारा View Binding का ऑब्जेक्ट है, वो भी नल हो जाना चाहिए। तो हम लोग क्या करते हैं, एक्सप्लिसिटली अपने बाइंडिंग के ऑब्जेक्ट को यहाँ पे नल सेट कर देते हैं कि अब हमारा व्यू ही नहीं रह गया तो हमारा View Binding का ऑब्जेक्ट भी नहीं होना चाहिए। तो इसलिए हम लोग ऑन डिस्ट्रॉय व्यू के अंदर अपने बाइंडिंग के ऑब्जेक्ट को नल सेट कर देते हैं। तो अगर इसे सिंपल शब्दों में बोलूँ, आपका जो View Binding का कोड है वो आपके व्यू के साथ जुड़ा हुआ है। जब आपका व्यू क्रिएट हुआ है तभी आपका बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट काम करना चाहिए, और आपका व्यू डिस्ट्रॉय हो चुका है, मतलब इस ऑन डिस्ट्रॉय व्यू के अंदर आपका व्यू डिस्ट्रॉय हो चुका है, तो आपका बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट भी डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए। तो वही हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, ऑन डिस्ट्रॉय व्यू पे अपने बाइंडिंग के ऑब्जेक्ट को नल सेट कर रहे हैं, जिससे जो हमारी मेमोरी है वो फ्री हो पाए। तो ये एक परफॉर्मेंस बेनिफिट होता है जिसके लिए हम लोग इस ऑन डिस्ट्रॉय व्यू को ओवरराइट करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग अपना View Binding का कोड लिखते हैं। तो एक बार इसको समराइज़ करते हैं क्या क्या स्टेप्स हमने फॉलो किए हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये दो ऑब्जेक्ट्स डिफाइन करेंगे, एक हमारा नलेबल टाइप का होगा और उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमने ये बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट बनाया है जो कि हमारा नल सेफ है। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप होता है। सेकंड स्टेप में हम लोग इसको इनिशियलाइज करेंगे। तो इनिशियलाइज करने के लिए हम लोग ऑन क्रिएट व्यू मेथड का यूज़ करते हैं। तो ऑन क्रिएट व्यू के अंदर हम लोग इस तरीके से इसको इनिशियलाइज करेंगे। और थर्ड स्टेप में हम लोग ऑन डिस्ट्रॉय व्यू को ओवरराइट करते हैं, जिसमें हम लोग इस बाइंडिंग ऑब्जेक्ट को नल सेट कर देते हैं। यहाँ पे मैंने अंडरस्कोर बाइंडिंग को नल सेट किया है क्योंकि यही हमारा एक्चुअल बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट है। मतलब एक्चुअल ऑब्जेक्ट जो है वो हमारा नलेबल टाइप का ही है, बट हमने ये बाइंडिंग का ऑब्जेक्ट बनाया हमारी सहूलियत के लिए। तो आई होप आपको ये तीनों स्टेप्स क्लियर होंगे। तो सिंपल ही कॉन्सेप्ट है View Binding का। कॉन्सेप्ट समझने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है कि क्या क्या हो रहा है पीछे, बट जब आप लिखना शुरू करेंगे तो आपका ये सेकंड नेचर बन जाएगा, आप इसको ईजिली लिख पाएंगे। तो इसको आगे वाले फ्रेगमेंट्स में देखेंगे किस तरीके से हम लोग इसको इंप्लीमेंट करते हैं, तो ये आपके दिल में बस जाएगा।
तो आगे बढ़ते हैं और अपने लेआउट्स डिज़ाइन करते हैं। तो इसकी लेआउट फाइल पे चलते हैं और यहाँ पे मैं अपना लेआउट पेस्ट कर देता हूँ, जिससे हमारा थोड़ा सा टाइम बच जाए। तो इसके अंदर जो जो व्यूज़ इंक्लूड करें उसको मैं वन बाय वन करके एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमने स्टैंडर्ड तरीके से एक लेआउट डिज़ाइन किया है। तो ये जितना भी कोड है आप गिटहब से देख सकते हैं, इसका कोड जो मैं ऑलरेडी कमिट कर चुका हूँ। तो यहाँ पे हमने डिफरेंट फॉन्ट्स का यूज़ किया है और यहाँ पे हमने स्ट्रिंग्स डॉट एक्सएमएल का यूज़ किया है। तो जितने भी टेक्स्ट हैं इसके अंदर वो हमारी स्ट्रिंग्स डॉट एक्सएमएल फाइल के अंदर है। तो वो एक स्टैंडर्ड होता है जो हम लोग फॉलो करते हैं कि हमारे जितने भी टेक्स्ट हैं वो हमारे कोड के अंदर ना हो। तो देखते हैं इसका लेआउट कैसे हमने डिज़ाइन किया है। तो इसको यहाँ से कोलैप्स कर देता हूँ और इसको स्प्लिट कर लेते हैं यहाँ पे। तो ये भी हमारा इस तरीके से दिख रहा है। तो अपनी string dot XML file open करते हैं। तो रेस्ट फोल्डर के अंदर हमारे पास ये वैल्यूज़ के अंदर एक स्ट्रिंग्स डॉट एक्सएमएल फाइल होती है। तो जितना भी हमारा टेक्स्ट होता है वो हम लोग इसके अंदर पेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ टेक्स्ट पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ईमेल के लिए हमारे पास एक स्ट्रिंग है, ईमेल के हिंट के लिए हमारे पास एक स्ट्रिंग है। तो जितने भी टेक्स्ट होंगे हम लोग इस तरीके से इस फाइल के अंदर डिफाइन करेंगे। और यहाँ पे मैं एक फॉन्ट्स फोल्डर भी क्रिएट कर देता हूँ जो हम लोग इसके अंदर फॉन्ट्स यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास एक फॉन्ट का फोल्डर है, इसको हम लोग इंक्लूड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे लिए एक फॉन्ट का फोल्डर क्रिएट हो चुका है इस रेस्ट फोल्डर के अंदर। तो इसके अंदर मैं अपने फॉन्ट पेस्ट कर देता हूँ। तो ये जितने भी फॉन्ट्स हैं मैंने ऐड कर दिए हैं। तो ये वाले सारे फॉन्ट्स का हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने ये ऐड कर दिए और यहाँ पे अपने कलर्स भी डिफाइन कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं इन कलर्स को चेंज कर देता हूँ। मैंने अपनी ऐप के लिए कुछ कलर सेलेक्ट किए हुए हैं तो उनको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये दो कलर्स ऐड किए हैं यहाँ पे मैंने। तो वापस अपनी लेआउट फाइल पे चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा लेआउट दिख रहा है। तो देखते हैं इसके अंदर क्या क्या व्यूज़ हैं। तो सबसे पहले हमने स्क्रॉल व्यू का यूज़ किया है, क्योंकि अगर यूज़र की स्क्रीन छोटी होगी तो उसे पूरा फॉर्म दिखना चाहिए। तो यहाँ पे हमने एक स्क्रॉल व्यू का यूज़ किया है। इस स्क्रॉल व्यू के अंदर हमारे पास सिर्फ एक ही चाइल्ड हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने ये लीनियर लेआउट डिफाइन किया है। तो सबसे पहले हमने ये दो टेक्स्ट व्यू ऐड किए हैं, जो कि हमारी हेडिंग है और सब हेडिंग है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक टेक्स्ट व्यू डिफाइन किया है यूज़र नेम के लिए। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारे पास ये टेक्स्ट व्यू डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ पे हमने ये डिफरेंट फॉन्ट्स का यूज़ किया है, तो आप इस लेआउट फाइल को पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक एडिट टेक्स्ट का यूज़ किया है, तो यहाँ पे बंदा अपना यूज़र नेम टाइप करेगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक व्यू डिफाइन किया है, जो कि हमारी एक लाइन है। तो इस लाइन के लिए यहाँ पे मैंने एक व्यू डिफाइन किया है जिसकी लेआउट हाइट जो है वो वन डी पी है। तो इस तरीके से हमारे पास ये लाइन आ रही है। उसके बाद दोबारा से मैंने यही स्टेप फॉलो किए हैं कि यहाँ पे मैंने एक टेक्स्ट व्यू डिफाइन किया है जो कि हमारा लेबल है। उसके बाद ये एडिट टेक्स्ट डिफाइन किया है। इस एडिट टेक्स्ट में मैंने यहाँ पे इनपुट टाइप भी डिफाइन किया है क्योंकि हमारा ईमेल एड्रेस होने वाला है। तो इस तरीके का ही हमारा कीबोर्ड ओपन होगा। तो ये हमारा ईमेल के लिए टेक्स्ट बॉक्स है। और उसके बाद मैंने लाइन के लिए यहाँ पे एक और व्यू डिफाइन किया है और यही सेम चीज़ मैंने पासवर्ड के लिए करी है। तो ये तीन व्यूज़ जो है हमारे पासवर्ड के लिए हैं और यहाँ पे जो इनपुट टाइप है हमारा टेक्स्ट पासवर्ड है। तो टेक्स्ट पासवर्ड जो होता है हमारा वो हमारे इनको डॉट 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 करके दिखाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे हम लोग इनपुट टाइप सेलेक्ट करते हैं जब भी हमें एडिट टेक्स्ट में पासवर्ड टाइप करवाना हो। तो इस तरीके से मैंने ये एडिट टेक्स्ट डिफाइन किया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक टेक्स्ट व्यू डिफाइन किया है जो कि हमारे जितने भी एरर्स होंगे उसके लिए यहाँ पे यूज़ करेंगे हम लोग। तो फॉर्म में कुछ एरर्स होंगे कि अगर उसने गलत ईमेल डाला है या पासवर्ड गलत है या कोई भी एरर मैसेज के लिए यहाँ पे हम लोग इस तरीके से एक टेक्स्ट व्यू दिखाएंगे। उसके बाद ये हमारा सिंपल बटन है।
और उसके बाद यहाँ पे मैंने एक लोडर शो किया है। तो लोडर के लिए हम लोग एक लाइब्रेरी का यूज़ करें स्पिन किट व्यू। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे एक लोडर डिफाइन करेंगे। तो जैसे आपकी एपीआई कॉल होगी तो आपका ये लोडर विजिबल हो जाएगा और जैसे ही एपीआई से रिस्पॉन्स आएगा तो इस लोडर को हम लोग हाइड कर देंगे। तो इस तरीके से हमने ये layout डिज़ाइन किया है। तो आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। तो आप इसका Source Code जो है पढ़ सकते हैं, ये सारा कोड गिटहब पे कमिटेड है। अब अगर मैं अपने रजिस्ट्रेशन वाले फ्रेगमेंट पे जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे एरर दे रहा है क्योंकि टेक्स्ट रीडायरेक्ट नाम का हमारे पास कोई व्यू अवेलेबल नहीं है। मतलब हमारे इस layout फाइल के अंदर टेक्स्ट रीडायरेक्ट नाम का कोई व्यू अवेलेबल नहीं है, इसलिए वो मुझे यहीं पे एरर दे रहा है। तो ये बेनिफिट होता है अगर हम लोग View Binding का यूज़ करते हैं कि हमारे पास नल रेफरेंस की कोई स्कोप नहीं है, क्योंकि इस तरीके का हमारे पास कोई व्यू अवेलेबल नहीं है तो वो हमारे पास यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट के अंदर ही अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हमें कंपाइल टाइम पे ही पता चल गया कि इस तरीके का हमारे पास कोई व्यू अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए ये मुझे एरर दे रहा है। तो इस एरर को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में रिजॉल्व करेंगे और अपनी एपीआई को कॉल करके देखेंगे। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो चुका है तो उसको यहीं पे एंड करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ खुद खुद मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 I.